कम एज में ही दाड़ी आ गई है तो उसको कैसे रिमूब किया जाता है यालि उसको कैसे हटा जाता है आज आप इस वीडियो में बात करेंगे तो आपको ये वीडियो पूरा जरूर देखना है अगर आपने अभी तक मेरे यूटूब चैनल को सुस्क्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल को सुस्क्राइब जरूर कर ले तो मैं हर रोज एक कमेंड का रिप्लाइ करता हूं और उसके बारे में मैं पूरी इंपर्वेशन देता हूं आप प्रोब्लम के अकोडिंग आपक दाइमी तो यह भाई बोल रहे हैं कि मैं अभी 13 साल का हूं और मेरी मूच और दाड़ी आ गया तो इसे रिमूब करूँ तो भाई देखो पहली बात तो यह है कि अगर आपकी इस तेरा साल है तो आपकी अभी दाड़ी आने की सुर्वात हुए यानि आपकी जो दाड़ी क कम रह जाए için यानि आपकी हइट पर एपक्ट पड़ सकता है तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए इसके लिए आपको। ओनली बीएट को करना चाहिए जो आप त्रीम आजाए कि यह अगर आप उसको रिमुब करोगई बैस करोगई ट्रेट करोगे या पर आप सेविंग करोगे तो उससे आपकी दाड़ी और जल्दी से बढ़ने लग जाएगी जो कि आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है आपकी यह जबी 13 साल है तो आपकी पांस साल तक कम से कम आपको ब्याट कंट्रोल में रखना अगर 18 साल से पहले पहले आपकी पूरी ब्याड आगई है तो हो सकता है आपकी हाइट पर एपक्ट पड़े यानि आपकी हाइट रुक सकते हैं जबर जस्ति आप उगाते हो तो आपको सेविंग तो बिल्कुल भी नहीं करना आपकी दाड़ी की ताकि आपकी दाड़ी जल्दी से ग्रोथ ना करें तो आप hourly trim कर सकते हो जिसको कि आप tremor बोलते है जीरो कराना बोल सकते हो तो आपको tremor करना इसकना आपको कोई भी टीड्मेंट नहीं करना यह इसका सबसे बहतरीं आन्सर है अब एक भाई ने और कमेंट की वो बोल रहा है वितमीनी कैपसुल लगाने से जल्दी डाड़ी आ गई है कैसे रिमूब करें प्लीस से रिपलाए तो जो वितमीनी कैपसुल है उसको लगाया है उससे डाड़ी जल्दी आ गई है तो बाई रिमूब करना है तो आप बैक्स रेट वगरा करा सकते हो बड़ बैस ओप्शन होता है कि आप ट्रीम करें हॉम टीट्मेंट भी आप कर सकते हो बीट रिमूब करने के लिए जिसके उपर मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे आप जाके देखें बैस ट्रीमर एक फुल लड़ी आ गई है मैं आपके साथ उस बक्त से हूँ जब आपने चैनल सुरू किया था शुक्रिया भाई ऐसे वीडियो बनाते रहा है तो लब यू भाई और ऐसा ही प्यार मुझे भी देते रहे ना मैं जो भी ट्रीक्मेंट बताता हूं उससे आपको फायदय को कभ खड़ी आपको फड्त से हूं आपको लोग प्यार सब्सक्क प्राइबाब करा दिस्ट्रीक्टबक्ट्स बक्राइबाब से घ्म